In this video lecture I am going to discussion about the gypsum product. Gypsum was found in mine around the city of Paris, so it is called the plaster of Paris. आपसे कोई पूछे कि plaster of Paris क्यों बोलते हैं gypsum product को, क्योंकि जो ये gypsum product है वो पाया जाता है पेरिस सिटी के आसपास में, ठीक है, इसलिए हम इसको बोलते हैं plaster of Paris. इसका केमिकल फॉर्मूला क्या होगा gypsum का, C A S O four two H two O. Colour होता है वाइट और या येलोइश वाइट, दोनों कलर का होता है, ठीक है। एप्लीकेशंस का बात करते हैं dentistry में क्या आएगा, impression plaster as in the mounting of the cast to the articulate articulation. जब हम आर्टिकुलेशन कर लेते हैं उसके बाद जो हम माउंटिंग करते हैं उसमें हम gypsum product से करते हैं, ठीक है। Forms cast and die, use as a binder of silica and used as a mold for the processing dental polymers and use for the bite registration, record centric jaw relations में भी यूज करते हैं इसका, ठीक है। क्लासिफिकेशन की बात करते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है classification. Type one dental plaster for the impression and type two dental plaster class one class two दो डिवाइड किया गया माउंटिंग एंड मॉडल्स के लिए, ठीक है। टाइप थ्री है dental stone for the models and type four dental stone for die but high strength and low expansion के लिए। एंड टाइप फाइव है डेंटल स्टोन फॉर डाई के लिए है बट हाई स्ट्रेंथ और हाई एक्सपेंशन दोनों होगा इसमें, स्ट्रेंथ और एक्सपेंशन दोनों हाई होगा, ठीक है। जो आइडियल प्रॉपर्टीज क्या है dental material, मतलब कि जो gypsum product है उसका आइडियल प्रॉपर्टीज क्या होगा हमारे dentistry में यूज करते हैं तो एक तो डायमेंशनली स्टेबल होना चाहिए, उसको एक्सपेंशन कम से मिनिमम होना चाहिए या एक्सपेंशन नहीं होना चाहिए या कॉन्ट्रैक्शन नहीं होना चाहिए आफ्टर सेटिंग या during setting, okay. High compressive strength होना चाहिए क्योंकि यह फोर्स को ऊपर अपने ऊपर विथ विथस्टैंड कर सके फोर्स को, ठीक है। हार्डनेस हाई होना चाहिए क्योंकि जो सॉफ्ट मटेरियल है वो इजीली स्क्रैच्ड हो सकता है उसके ऊपर में, इसलिए सरफेस रफनेस हो जाएगा। Reproduce the fine details and produce the smooth surface. Reasonable setting time होना चाहिए मैक्सिमम, मतलब कि अगर बहुत ही ज़्यादा सेटिंग टाइम्स हो गया तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आएगी, उसे टाइम मतलब टाइम रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगी। एक रीजनेबल टाइम होना चाहिए सेटिंग के लिए।
Compatible with the impression material and can be disinfected without damaging the surface. जो डिस डिसइनफेक्टेड करेंगे मतलब कि जो, अ, उसमें कुछ बैक्टीरिया आ जाते हैं, स्टरलाइजेशन सिंपल समझिए, स्टरलाइजेशन करेंगे ना, स्टरलाइजेशन करेंगे ना, तो जो gypsum का हम जो भी कास्ट मॉडल्स बनाए हैं ना, उसमें कोई भी सरफेस डैमेज नहीं होना चाहिए इससे, ठीक है। यहाँ देखने की बात है कि dental models and cast die, तीन डिफिनेशन काफ़ी, इसका समझना पड़ेगा, ठीक है। डेंटल मॉडल्स क्या है? Models three D reproduction of teeth and surrounded soft tissue of patient maxillary and mandibular arch, okay, also refers as a study cast. Cast क्या है? Positive replica of the teeth या associated supporting soft and hard tissue of the jaw prepared from the impression. And die, die is the models of a single tooth also repair from the impression. देखो जो मान लो कि पूरा क्राउन बना रहे, टीथ बना रहे हैं, उसमें से एक सिंगल टीथ हम लेंगे ना डाई, उसको बोलेंगे हम डाई, ठीक है। इस तरह से हम इसको समझाने की कोशिश करते हैं। देखो मान लो कि एक कास्ट है, ठीक है, कास्ट के अंदर में बहुत सारा टीथ है, ठीक है, उसमें से एक टीथ यानी कि एक टीथ निकाल देंगे, एक पार्ट निकाल देंगे, सिंगल टूथ, उसको बोलते हैं हम डाई, और पूरा जो है उसको हम बोलते हैं कास्ट। समझ में आया इतना? नेक्स्ट हम चलेंगे मैन्युफैक्चर ऑफ gypsum product. उसमें हमें एक टर्म जानना है, कैल्सिनेशन। वाइवा में पूछा जाने वाला बहुत ही इजी क्वेश्चन है। कैल्सिनेशन क्या है? Calcination is the process of heating, heating minerals gypsum, gypsum for the manufacture of plaster is known as calcinations. Gypsum जो मिनरल्स है उसका हीटिंग प्रोसेस जो कि प्लास्टर फॉर्म करेगा, मैन्युफैक्चर ऑफ प्लास्टर के लिए हम जब gypsum को हीट करेंगे, इस प्रोसेस को बोलते हैं calcination. C S O four two H two O यानी कि टू एच टू ओ है यानी कि डाईहाइड्रेट है। कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट से 100 degree Celsius, 110 to 130 degree Celsius heat करेंगे तो कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट में कन्वर्ट होगा। एंड जब हेमीहाइड्रेट को हेमीहाइड्रेट इसलिए बोलते हैं क्योंकि वहाँ पर हाफ एच टू ओ है, यहाँ पर टू एच टू ओ है, टू एच टू ओ से हाफ एच टू ओ में कन्वर्ट हो गया, ठीक है, यहाँ से हाफ से यहाँ पर पूरा जीरो हो गया है। जब कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट को 130 टू 200 डिग्री सेल्सियस हीट करेंगे, जो कैल्शियम सल्फेट बनेगा वो कैसा बनेगा? हेक्सो, हेक्सागोनल एनहाइड्रेट बनेगा। जब इसको हेक्सागोनल एनहाइड्रेट को 200 से 1000 डिग्री सेल्सियस हीट करेंगे तो हमें मिलेगा ऑर्थोरोम्बिक एनहाइड्रेट।
Okay, depend on the method of calcination there are two forms of hemihydrate. देखो टू मेनली फॉर्म और एक मॉडिफाइड फॉर्म होता है, जो हम कैल्सिनेशन मतलब कैल्सिन कैल्सिनेशन जो किए हम यहाँ पे, इसमें जो हमें हेमीहाइड्रेट मिल रहे हैं, देखो यहाँ डाइहाइड्रेट से हेमीहाइड्रेट चेंज हो रहा है। इस हेमीहाइड्रेट को ना डिवाइड किया गया है बीटा हेमीहाइड्रेट जो कि प्लास्टर के लिए, और alpha hemihydrate, alpha modified hemihydrate जो कि डाइस्टोन बोलते हैं। आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछेगा ड्राई कैल्सिनेशन क्या है। आपको बोलना है कि gypsum mineral is heated in open kettle on kiln at a temperature of 110 to 130 degree Celsius. This process is known as dry calcination. तो किल्न जो होता है ना, एक भट्टी होता है, समझ लो इस तरह का भट्टी होता है जिसके अंदर में हम हीट करते हैं, यानी कि फर्निस होता है, ठीक है। Beta type of crystal are heat formed C S O four two H two. जब देखो डेंटल प्लास्टर में ना beta type of crystal form होता है, ठीक है, बीटा हेमीहाइड्रेट फॉर्म होता है। C S O four two H two heat करेंगे one ten to one thirty degree Celsius पर हमें फॉर्म होगा C S O four one half H two O beta hemihydrate जिसको बोलेंगे, ठीक है। कैसा शेप होगा इसका? इरेगुलर शेप होगा, पोरस इन नेचर होगा, used in lay plaster and forming the moulds. अब हम बात करेंगे मैन्युफैक्चर ऑफ डेंटल स्टोन का। देखो डेंटल स्टोन का मैन्युफैक्चर होगा आपको ऑटोक्लेव में। ऑटोक्लेव एक डिवाइस, एक बोलते हैं मशीन होता है जिसमें हम टेम्परेचर कंट्रोल करते हैं, टेम्परेचर रहता है उसमें वन ट्वेंटी से वन थर्टी डिग्री सेल्सियस पर कैल्शियम हाइड कैल्शियम सल्फेट डाइहाइड्रेट को हम वन ट्वेंटी से वन थर्टी डिग्री सेल्सियस पर वो देखो seventeen I B S पर स्क्वायर इंच प्रेशर, स्टीम प्रेशर देंगे तो हमें कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट जो मिलेगा वो होगा अल्फा हेमीहाइड्रेट। ओके, इसमें याद रखना आपको अंडर प्रेशर में करना है, seventeen I B S पर इंच स्क्वायर पर इंच प्रेशर में, ठीक है। टेम्परेचर जो रहेगा वन ट्वेंटी से वन थर्टी डिग्री सेल्सियस रहेगा और जो डिवाइस यूज किस में होगा वो होगा ऑटोक्लेव में, ठीक है। Manufacture of the high strength यानी कि alpha modified stone. It is produced by boiling gypsum with 30% calcium chloride solution. And देखो ये जो है ना, जो gypsum मतलब कि जो high strength alpha modified stone हमें मिलेगा, मैन्युफैक्चर करेंगे उसको हम gypsum को हम 30% कैल्शियम क्लोराइड सॉल्यूशन में मिला के हीट करेंगे, बॉयल करेंगे उसको, तो हमें फॉर्म होगा अल्फा मॉडिफाइड स्टोन, ठीक है। क्रिस्टल आर, जो क्रिस्टल उसका होगा डेंस होगा, रेगुलर होगा, है प्रिज्मेटिक शेप होगा एंड Called alpha calcium sulphate hemihydrate, microscopically cuboidal in shape होगा। और एक और most important theory of setting, ये टॉपिक भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो इसमें जो है ना तीन तरह के, हम्म, थ्योरी दिया गया है, कोलोइडल थ्योरी, हाइड्रेशन थ्योरी और डिसोल्यूशन प्रेसिपिटेशन थ्योरी। तो कोलोइडल जो थ्योरी है वो बेस्ड ऑन द क्या है, सोजेल मैकेनिज्म पर बेस्ड है, ठीक है। This theory propose that when when mix with water, gypsum को जब हम मिक्स करेंगे वाटर के साथ, plaster enter into the colloidal state, जो प्लास्टर बनेगा वो कोलोइडल स्टेट, स्टेट में इंटर करेगा through the sol gel mechanism. Okay, in the sol gel, hemi sol gel में क्या होता है आपको ये बता रहा हूँ, hemihydrate combine with water to form dihydrating. जो हेमीहाइड्रेट है वाटर के साथ फॉर्म कंबाइन करके डाइहाइड्रेट फॉर्म करेगा, जिस जो कि as the water is consume, तो वाटर हेमीहाइड्रेट था, डाइहाइड्रेट हुआ, हाफ से वो वन हुआ तो कन्वर्ट हो गया, ठीक है। जिस इस कन्वर्ट होगा तो एक मास फॉर्म करेगा जो कि सॉलिड होगा, सॉलिड जेल होगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा कि हाइड्रेशन थ्योरी। देखो हाइड्रेशन थ्योरी में होता है क्या, जो हमारा पार्टिकल रहता है, पार्टिकल होता है किसका, प्लास्टर का जो प्लास्ट पार्टिकल होता है वो ज्वाइन होता है, ज्वाइन करेगा एक दूसरे के साथ हाइड्रोजन, अ, बॉन्डिंग के साथ, ठीक है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग और जो पार्टिकल होगा सल्फेट उसके साथ, उम, ज्वाइन करके मटेरियल को सेट कर देगा। ओके, डिसोल्यूशन प्रेसिपिटेशन थ्योरी यानी कि क्रिस्टलाइन थ्योरी क्या बोलता है, this theory is more widely accepted based on dissolution of plaster and instant recrystallizations of gypsum, interlocking of crystal. देखो जो डिसोल्यूशन प्रेसिपिटेशन थ्योरी है वो based on interlocking of crystals पर है। इसका क्या है रूल्स हम बता रहे हैं आपको। जो डिसोल्यूशन प्रेसिपिटेशन थ्योरी है यानी कि क्रिस्टलाइन थ्योरी है, आ, उसका सेटिंग के लिए कुछ, मतलब किस तरह से सेटिंग होता है उसके बारे में बताया गया है। When the hemihydrate is mixed with water a suspension is formed that is fluid. जब हम हेमीहाइड्रेट के साथ वाटर को मिलाएँगे तो एक फ्लूइड फॉर्म होगा जो कि वर्केबल होगा, ठीक है। The hemihydrate dissolve until it forms a saturated solution. Hemihydrate को तब तक हम डिजोल्व करेंगे जब तक ये फॉर्म्स नहीं हो जाए एक सैचुरेटेड सोल्यूशन। देन आता है this saturated solution of hemihydrate super saturated in dihydrate precipitated of hydrate dihydrate.
देखो उसके बाद जो नेक्स्ट आता है होता है मैनिपुलेशंस। मैनिपुलेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पता है gypsum product में लगभग चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसमें जो हम बनाए वीडियो सारा इंपॉर्टेंट चीज़ ही इसमें हम दिए हैं, ठीक है। Water powder ratio is very important factor in deciding the physical and chemical property of the final product. Example, high water powder ratio, the longer setting time and weaker will be gypsum product. अगर हम ज़्यादा वाटर देंगे तो जो gypsum product होगा उसका सेटिंग टाइम इंक्रीज हो जाएगा और gypsum product क्या होगा, कमज़ोर हो जाएगा। रिकमेंडेड वाटर पाउडर के अनुसार देंगे, जैसे इम्प्रेशन प्लास्टर के लिए हम point five to point seven five देना है, एंड डेंटल प्लास्टर के लिए point four five to point five zero देना है, डेंटल स्टोन के लिए point two eight to point three zero and dental stone type four के लिए point two two to point two four and dental stone type five के लिए point one eight two point two two देना है हमें वाटर पाउडर रेशियो। देखो इसको वाटर पाउडर रेशियो याद करने के लिए ना पहला एक आप याद कर लेना वाटर रेशियो जो कि पॉइंट फाइव जीरो है ना, वहाँ पर वन फाइव एड कर देना है उसमें, तो वन सेवेंटी फाइव हो जाएगा, सॉरी टू फाइव एड कर देंगे उसमें। तो उसके बाद इसमें डिफरेंस देख लो, फाइव टू पच्चीस पाँच, फिर टू फिर टू फिर फोर। आप इस तरह से आप समझ जाएंगे कितना ऐड करना है। एक रेशियो याद कीजिए, उसके बाद ये याद कर लीजिए, इजी रहेगा, फिर उसको रिमेम्बर करने में आसान होगा। Procedure for hand mixing of, देखो मैनिपुलेशन के दौरान जो हम हैंड मिक्सिंग से करते हैं उसके बारे में हम यहाँ देखेंगे। सबसे पहले हमें बाउल में, रबर बाउल में हमें वाटर लेना है, उसके बाद हमें gypsum product लेना है। क्योंकि वाटर हम लेंगे ताकि बाउल जो है उससे हमारा जो पाउडर होगा वो चिपकेगा नहीं, ठीक है। एडहेरेंस, प्रिवेंट एडहेरेंस से बचाने के लिए हम पहले वाटर लेते हैं। देन क्या करेंगे, वाटर और पाउडर को डिस्पेंस करेंगे अकॉर्डिंग टू जो वाटर पाउडर रेशियो है उसके अनुसार करेंगे। और उसके बाद क्या करेंगे हम, it allow to settle thirty second के लिए हम छोड़ देंगे उसमें। क्यों छोड़ते हैं थर्टी सेकेंड के लिए पाउडर देने के बाद? क्योंकि मिनिमाइज द एयर इंट्रैप, उसके अंदर कोई एयर नहीं रहे इसके लिए कम करें, मतलब एयर तो रहेगा पर कम होगा, मिनिमाइज होगा। The mix is stirred vigorously continue till a smooth mix is obtained. Spatula should be complete in forty five to sixty second तक हम स्पैचुलेशन करेंगे उसमें, तब तक करेंगे जब तक स्मूथ मिक्स नहीं मिल जाए हमें। Vibrator the mix and pour it into the impression, taking care not entrap air. हम उसे वाइब्रेट करेंगे ताकि उसके बीच में जो भी एयर इंट्रैप्ट हो वो बाहर निकल जाए। मैकेनिकल मिक्सिंग क्या होगा, मैकेनिकल।